लोक जनशक्ति पार्टी नेता chirag paswan ने बड़ा बयान दिया है। चिराग ने कहा, विपक्षी दलों के नेता NDA गठबंधन में सेंध लगाने की कोशिश कर रहे हैं, जनता ने NDA को बहुमत दिया है। सुनिए क्या कहा।
संशय किसी के भी मन में नहीं होना चाहिए। प्रधानमंत्री जी बहुत जल्द, और मुझे लगता है अभी NDA की बैठक है, हम लोग को डेट की भी जानकारी हो जाएगी, बहुत जल्द शपथ लेने जा रहे हैं और NDA पूरी एकजुटता के साथ, जनादेश NDA को मिला है। विपक्ष जरूर प्रयास कर रहा है उसमें सेंधमारी का। ये वही विपक्ष है जिनके लिए विचारधाराएं, सिद्धांत मायने नहीं रखते, पर ये जनादेश, आज मेरे मुख्यमंत्री जी की पार्टी के जितने सांसद हैं वो भारतीय जनता पार्टी, लोक जनशक्ति पार्टी, रामविलास के कैडर समर्थक के वोटों से जीते हुए हैं।
तो लोकसभा चुनाव के नतीजे वाकई चौंकाने वाले हैं और यही वजह है कि अब सरकार बनाने को लेकर जोड़ तोड़ की सियासत शुरू हो गई, क्योंकि अगर यहां कोई भी चूक हुई तो सियासी संभावनाओं के दरवाजे किसी के लिए बंद हो सकते हैं तो किसी के लिए खुल भी सकते हैं। देखिए इस रिपोर्ट में।
दिल्ली दरबार में सरकार बनाने की तैयारियां तेज हो रही हैं। जीते हुए सांसदों को औपचारिक बधाई दी जा रही है। लगातार सत्ता का गणित मजबूत करने के लिए फोन की घंटियां घनघना रही हैं। NDA के पास सबसे बड़े भरोसे के रूप में nitish kumar की जेडीयू और चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी है। इन्हीं सहयोगी दलों की बदौलत NDA बहुमत के आंकड़े को पार करके दो सौ बानवे तक पहुंची है, यानी बहुमत से बीस ज्यादा। जबकि आईएनडीआईए गठबंधन अपने तमाम सहयोगियों के साथ मिलकर दो सौ चौंतीस तक पहुंच पाया है, यानी बहुमत के आंकड़े से अड़तीस कम। यही वजह है कि आईएनडीआईए को राजनीतिक संभावनाओं के जो दरवाजे खुलते हुए दिखाई दे रहे हैं, उस पर congress अपने पत्ते खोलने को तैयार नहीं है।
सारे स्ट्रेटजीज अगर यही मैं बोलूंगा फिर मोदी जी होशियार हो जाएंगे, इसलिए।
उधर NDA गठबंधन में bjp दो सौ चालीस सीटों के साथ सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनी है। भले ही नतीजे दो हज़ार उन्नीस के चुनावों जैसे नहीं हैं, लेकिन पार्टी के लिए सरकार बनाने की चुनौती भी बड़ी नहीं है। चंद्रबाबू नायडू सौ फीसदी NDA गठबंधन के साथ बने रहने का दावा कर चुके हैं, जबकि असली कहानी nitish kumar को लेकर है, जिन्होंने राजनीतिक पंडितों को एक बार फिर गलत साबित कर दिया है। उनके पास बारह सांसद हैं। यही वजह है कि अदल बदल की पॉलिटिक्स में माहिर nitish kumar पर सभी की नजरें टिकी हुई हैं।
और कर लेते हैं इस बीच मिल रही एक और बड़ी खबर का। कैबिनेट की बैठक में नरेंद्र मोदी का बयान सामने आया है। कहा कि राजनीति में उतार चढ़ाव आता रहता है। पीएम मोदी ने कहा कि आगे और भी बेहतर काम करेंगे, हमारी सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है। तो लगातार तीसरी बार जीत की हैट्रिक लगाने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि अभी आगे और बेहतर काम करेंगे। उन्होंने ये दावा भी किया कि पिछले दस सालों में देश का विकास हुआ है और ये भी साफ तौर पर ऐलान पीएम मोदी की ओर से कि आगे और भी अच्छा काम, अच्छा प्रदर्शन उनकी पार्टी और उनकी ओर से किया जाएगा। तो कैबिनेट की बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह बयान दिया है। उन्होंने कहा कि राजनीति में उतार चढ़ाव आता रहता है, क्योंकि इस बार bjp की सीटें कम आई हैं, लेकिन दावा जरूर यह है नरेंद्र मोदी की ओर से कि हम इस बार भी अच्छा काम करेंगे। तो सात जून को फ्लोर टेस्ट के बाद माना जा रहा है कि आठ जून को शपथ ग्रहण कर सकते हैं नरेंद्र मोदी। और उत्तर पश्चिम मुंबई की सीट के नतीजों का मामला कोर्ट पहुंच सकता है। उद्धव ठाकरे गुट अपने प्रत्याशी अमोल कीर्तिकार की हार को अदालत में चुनौती देने पर विचार कर रहा है। एक दिन पहले उत्तर पश्चिम मुंबई सीट से अमोल कीर्तिकार को विजेता घोषित कर दिया गया था, मगर फिर दोबारा वोटों की गिनती हुई और अमोल कीर्तिकार महज अड़तालीस वोट से शिंदे गुट के रविंद्र वायकर से हार गए। और खबरों में आगे बढ़ेंगे। NDA के जीत में और congress की हार में कई चौंकाने वाले पहलू दिखाई दिए। देश की सबसे चर्चित सीट्स पर बहुत बड़ा उलटफेर हो गया। कई केंद्रीय मंत्रियों को चुनाव में करारी हार का भी सामना करना पड़ा। देखिए इस रिपोर्ट में।
पोस्टल बैलेट खुले तो धड़कनें बढ़ी, ई वी एम के पत्ते खुले तो सांसें अटकी और जब नतीजे निकलने लगे तब अरमान चकनाचूर होने लगे। कई हाई प्रोफाइल सीटों के शॉकिंग रिजल्ट हैं। चर्चित चेहरे, दिग्गज सियासी हस्तियां, फिल्मी सितारे और बाहुबलियों को भी चौबीस के चुनाव में जोरदार झटके महसूस हुए हैं। जमीन उनकी भी खिसकी जो खुद को चुनावी राजनीति का धुरंधर मान जनमानस से ऐंठ रहे थे। सबक उन्हें भी मिला जो अपनी सितारा छवि को कैश करने चले थे। जनता ने लोकतंत्र का पाठ उन्हें भी पढ़ाया जो अपनी विरासत की राजनीति चमकाने आए। चौबीस के जनादेश ने सबको करारा जवाब दिया है। सिलसिलेवार ढंग से देखिए दिग्गजों की हार और हार की वजह।
शुरुआत सबसे ज्यादा सीटों वाले उत्तर प्रदेश से, जहां बहुत बड़े उलटफेर हुए हैं। उत्तर प्रदेश की हॉट सीट कही जाने वाली अमेठी सीट पर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी को congress के किशोरी लाल शर्मा ने बड़े अंतर से चुनाव में हरा दिया है।
उन्होंने मेरे को आदेश किया तो मैं लड़ा, ठीक है। तो अब जो जनता ने मेरे को मैंडेट दिया है तो ये मेरे लिए एक बहुत ही बड़ी बात है, जो उनका एहसान रहेगा मेरे ऊपर और मैं उसको उतारने की कोशिश करूंगा। मैं उनका हमेशा, उनका घर है यहाँ पे, वो आए जाएं, एक महिला होने के नाते जो मेरा ये संस्कार है मैं उनका सम्मान।
अमेठी कभी गांधी परिवार का गढ़ था। उन्नीस के चुनाव में स्मृति ईरानी ने इस किले में सेंध लगाई थी, लेकिन चौबीस के रण में congress ने अपने भरोसेमंद कार्यकर्ता से स्मृति ईरानी को जबरदस्त शिकस्त दिलवाकर गांधी परिवार की सियासी शक्ति का एहसास कराया है। उधर स्मृति ईरानी की तरह यूपी में हैवीवेट कैंडिडेट माने जाने वाली मेनका गांधी भी मात खा गई हैं। सुल्तानपुर सीट पर मेनका गांधी को समाजवादी पार्टी के राम भुआल निषाद ने मात दी है। यूपी में केंद्रीय मंत्रियों की साख भी नहीं बची। यूपी की चंदौली सीट पर केंद्रीय मंत्री महेंद्र नाथ पांडे एस पी के वीरेंद्र सिंह से चुनाव हार गए हैं। लखीमपुर खीरी सीट पर केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी की करारी हार हुई है। टेनी का मुकाबला समाजवादी पार्टी के उत्कर्ष वर्मा से था। मोहनलालगंज की सीट पर एस पी उम्मीदवार आर के चौधरी ने केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर को हराकर जीत दर्ज की है। जाटलैंड में bjp के दिग्गज और केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान समाजवादी पार्टी के हरेंद्र सिंह मलिक से कांटे की टक्कर में हार गए हैं।
कि जिस तरह से सीटिंग सीटें उत्तर प्रदेश में कम हो गई हैं, कई राज्यों में और कम हुई हैं, bihar में भी उसकी सीटें कुछ कम हुई हैं, कहीं ना कहीं लोगों के बीच में bjp के खिलाफ तो आक्रोश था ही। जो मैंडेट आया उसके बाद अब लगता है नए राजनीतिक समीकरण बन सकते हैं कि जिस तरह से सीटिंग सीटें उत्तर प्रदेश में कम हो गई हैं, कई राज्यों में और कम हुई हैं, bihar में भी उसकी सीटें कुछ कम हुई हैं, कहीं ना कहीं लोगों के बीच में bjp के खिलाफ तो आक्रोश था ही। जो मैंडेट आया उसके बाद अब लगता है नए राजनीतिक समीकरण बन सकते हैं।
यूपी में bjp को सबसे बड़ा झटका फैजाबाद लोकसभा सीट पर लगा है। जिस राम मंदिर लहर पर सवार होकर bjp चार सौ पार का ख्वाब देख रही थी, उसी अयोध्या में भगवा रंग फीका पड़ गया है। फैजाबाद में bjp के लल्लू सिंह को समाजवादी पार्टी के अवधेश प्रसाद ने भारी अंतर से हरा दिया है।
अवधि बेल्ट में bjp को जोरदार झटका लगा है। इलाहाबाद सीट पर congress की दमदार वापसी के भी बड़े संकेत के तौर पर देखा जा रहा है, जहां congress के उज्जवल रमन सिंह ने नीरज त्रिपाठी को हराकर करिश्माई नतीजे निकाले। यूपी जैसी बाजी bihar और झारखंड में भी देखने को मिली, जहां कई सीटों के नतीजों ने सबको चौंकाया है। bihar के भोजपुर की आरा सीट पर केंद्रीय मंत्री आर के सिंह C P I M L के प्रत्याशी सुदामा प्रसाद से चुनाव हार गए हैं। bihar की सबसे चर्चित सीट बनी काराकाट पर भोजपुरी स्टार पवन सिंह हार गए। हालांकि उनके मैदान में आने से उपेंद्र कुशवाहा का खेल बिगड़ा। काराकाट पर सी पी आई माले प्रत्याशी राजा राम ने जीत हासिल की। bihar की हॉट सीट पूर्णिया पर पप्पू यादव ने निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर जे डी यू के संतोष कुमार को शिकस्त दी है। bihar में कभी बाहुबली शहाबुद्दीन का गढ़ कही जाने वाली सिवान सीट पर उनकी पत्नी हिना शहाब चुनाव हार गई हैं। सिवान में जे डी यू की विजय लक्ष्मी देवी ने जीत दर्ज की है। वहीं झारखंड में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा भी अपनी सीट नहीं बचा पाए। अर्जुन मुंडा को congress उम्मीदवार कालीचरण मुंडा ने हराया है।
और चुनावी राजनीति में किस्मत आजमाने उतरे फिल्मी सितारे को भी जनता ने चौंका दिया। इस चुनावी दंगल में बड़े बड़े नाम धड़ाम हो गए।
यूपी bihar का पैटर्न पश्चिम बंगाल की कुछ सीटों पर भी दिखा है, जहां बहरामपुर सीट पर टी एम सी के टिकट से क्रिकेटर यूसुफ पठान ने congress के दिग्गज अधीर रंजन चौधरी को पटखनी दे दी है। इसी तरह बंगाल के कृष्णानगर सीट पर टी एम सी के महुआ मोइत्रा ने bjp की अमृता राय को शिकस्त दी है। बड़े राज्यों के बाद अब उन चर्चित चेहरों वाली सीटों पर जीतने और हारने वालों के नाम जान लीजिए। आंध्र प्रदेश में फिल्म स्टार पवन कल्याण की जन सेना पार्टी ने लोकसभा में भी दो सीटों पर प्रत्याशी उतारे थे और दोनों पर ही जीत हासिल की है। हैदराबाद लोकसभा सीट पर bjp की माधवी लता असदुद्दीन ओवैसी से बड़े अंतर से चुनाव हार गई हैं। तमिलनाडु की कोयम्बटूर सीट पर दक्षिण में bjp का चेहरा बने अन्ना मिलाई डी एम के के गणपति राजकुमार पी से चुनावी दंगल में मात खा गए हैं। दक्षिण से उत्तर चलते हैं, जहां नई दिल्ली लोकसभा सीट पर सुषमा स्वराज की बेटी बांसुरी स्वराज ने आम आदमी पार्टी के सोमनाथ भारती को भारी मतों से हराया है। हरियाणा की गुरुग्राम सीट पर congress के दिग्गज नेता राज बब्बर कांटे की टक्कर में bjp के राव इंद्रजीत से चुनाव हार गए हैं। हिमाचल प्रदेश की मंडी लोकसभा सीट पर फिल्म अभिनेत्री कंगना रनौत ने congress के विक्रमादित्य सिंह को करारी हार दी है। जम्मू कश्मीर के विक्रमादित्य सिंह को करारी हार दी है। जम्मू कश्मीर की अनंतनाग राजौरी सीट पर पी डी पी की महबूबा मुफ्ती नेशनल कॉन्फ्रेंस के मियां अल्ताफ अहमद से चुनाव हार गई हैं। कश्मीर घाटी की बारामूला सीट पर उमर अब्दुल्ला निर्दलीय उम्मीदवार अब्दुल रशीद शेख से चुनाव हार गए हैं।
चौबीस के चुनाव में एग्जिट पोल से अलग चौंकाने वाले नतीजे राजस्थान ने भी दिए हैं, जहां बहुत बड़े उलटफेर में केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी का पत्ता साफ हो गया है। राजस्थान की बाड़मेर लोकसभा सीट पर congress के उम्मेदाराम बेनीवाल ने जीत दर्ज की, जबकि दूसरे नंबर पर निर्दलीय रविंद्र भाटी रहे। वहीं केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी तीसरे पायदान पर खिसक गए। राजस्थान की दूसरी सबसे चर्चित सीट रही चुरू में bjp से बगावत कर congress में शामिल हुए राहुल कासवा ने bjp के देवेंद्र झाझड़िया को परास्त किया है। राजस्थान में नागौर सीट पर राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के हनुमान बेनीवाल ने bjp की ज्योति मिर्धा के खिलाफ जीत दर्ज कर अपना दबदबा बरकरार रखा है।
सी एम से लेकर पी एम तक चिंतित थे कि ज्योति जीतेगी। ऊपर भी फीडबैक यही था। उन्होंने नागौर की सीट को bjp के खाते में लेकर रखा था कि बाकी हम जीते हैं नहीं जीते, लेकिन नागौर हम पक्का जीतेंगे। तो ये bjp के बड़े नेताओं की हार है।
राजस्थान की तरह कई दिग्गजों को महाराष्ट्र में भी मुंह की खानी पड़ी है। सबसे ज्यादा हैरान करने वाले रिजल्ट मुंबई में आए हैं, जहां मुंबई उत्तर मध्य लोकसभा सीट पर कांटे की टक्कर में bjp के उज्जवल निकम चुनाव हार गए हैं। उन्हें congress की वर्षा गायकवाड़ ने आखिरी राउंड की काउंटिंग के बाद नाटकीय ढंग से हराया। महाराष्ट्र के भिवंडी लोकसभा सीट से केंद्रीय मंत्री कपिल पाटिल को एन सी पी शरद पवार के सुरेश म्हात्रे उर्फ बाल्या मामा ने हरा दिया है। महाराष्ट्र के बारामती लोकसभा सीट से भाजपा के उम्मीदवार नवनीत राणा congress के बलवंत वानखेड़े से चुनावी बाजी हार गई है। महाराष्ट्र की सबसे चर्चित सीट में से एक औरंगाबाद पर शिवसेना शिंदे गुट के संदीपन राव भूमरे ने ए I am I am उम्मीदवार इम्तियाज जलील को हरा दिया है। चौबीस के जनादेश में भारी अंतर से जीत दर्ज करने वालों में मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का नाम है। यू पी की नगीना सीट पर जीत दर्ज कर चंद्रशेखर आजाद ने भी नई सियासी धारा की दस्तक का ऐलान किया है। मुख्तसर बात यह है कि चौबीस का चुनाव लोकतंत्र की ताकत का एहसास कराने वाला है, जिसमें जीत और हार से बड़ा संदेश राजनीति में कई रवायत स्थापित करने का है। चौबीस का जनादेश नरेंद्र मोदी के नाम का है, उनके काम का है, जिन्होंने सत्ता को सेवा का माध्यम बनाया। उन्हें बहुमत देकर आवाम ने नया इतिहास रचा है। साथ ही जनता ने उन्हें खारिज किया जिनके काम से खुश नहीं थे।
तो आपने देखा कि किस तरीके से नतीजे सामने आने के बाद अब जो अलग अलग सियासी दल हैं वो अलग अलग बैठकें कर रहे हैं। और इसी बीच दिल्ली से बड़ी खबर, सियासी हलचल तेज हो चली है। NDA की बैठक के लिए गृह मंत्री अमित शाह पीएम आवास पर पहुंचे हैं। NDA की बैठक के लिए nitish kumar अपने आवास से निकले हैं बाहर। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, दिल्ली में राष्ट्रीय राजधानी में इस वक्त हलचल तेज है, जहां पर तमाम सियासी दल दिल्ली में इकट्ठा हो रहे हैं और इसी बीच NDA की बैठक से जुड़ी है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। गृह मंत्री अमित शाह पीएम आवास पर पहुंच चुके हैं NDA की बैठक के लिए। nitish kumar अपने आवास से निकल चुके हैं, वो भी इस बैठक में शामिल होंगे। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, NDA की बैठक से जुड़ी nitish kumar भी इस बैठक में शामिल होने वाले हैं और गृह मंत्री अमित शाह इस बैठक में शामिल होने के लिए इस वक्त पीएम आवास पर पहुंच चुके हैं और थोड़ी देर में यहाँ पर तमाम जो अलग अलग घटक दल के नेता हैं वो भी पहुंचेंगे और बड़ी बैठक होने वाली है यहाँ पर। आपको बताते चले, इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा सौंप दिया है और सात जून को माना जा रहा है कि फ्लोर टेस्ट होगा, जहां पर NDA अपना बहुमत साबित करेगा।
Sir, today you are in Delhi. No, no, I'll talk to you afterwards. You, uh, how do you? Sir, today you are in Delhi. No, no, I'll talk to you afterwards. You, uh, how do you? Sir, today you are in Delhi. No, no, I'll talk to you afterwards. You, uh, how do you? Sir, today you are in Delhi. No, no, I'll talk to you afterwards.
तो nitish kumar भी रवाना हो चुके हैं, चंद्रबाबू नायडू भी अब वो पहुंच रहे हैं थोड़ी ही देर में पीएम आवास पर, जहां पर यह बड़ी बैठक होने वाली है। तो हलचल तेज है। अब बड़ा सवाल यह है कि आखिर प्रधानमंत्री पद की शपथ लेगा कौन, क्योंकि अच्छे आंकड़े आने के बाद इंडिया गठबंधन भी फुल कॉन्फिडेंस में नजर आ रहा है और इंडिया गठबंधन भी जोड़ तोड़ की राजनीति में लगा हुआ है। लेकिन दावा यही है कि एक बार फिर से जीत की हैट्रिक लगाने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आठ जून को पीएम पद की शपथ लेंगे। तो चंद्रबाबू नायडू ने भी साफ कर दिया है कि हमारा दिल NDA के ही साथ है और ऐसे में फिलहाल इंडिया गठबंधन के लिए मुश्किल नजर आ रहा है जोड़ तोड़ की राजनीति करके सरकार बनाना, लेकिन राजनीति है, कुछ भी हो सकता है और ऐसे में करना है सिर्फ इंतजार। लेकिन उससे पहले ये बड़ी बैठक कुछ ही देर में शुरू होने वाली है। दिल्ली में सियासी हलचल तेज है, जिसकी तस्वीर आप देख पा रहे हैं। तो मोदी के नेतृत्व में सरकार बनाने का ऐलान हो सकता है। दिल्ली में थोड़ी ही देर में NDA की बड़ी बैठक शुरू होगी और इस बैठक के बाद बड़ा ऐलान हो सकता है। पीएम आवास पर NDA की बैठक होगी। टीडीपी के नेता इस बैठक में शामिल होंगे। चंद्रबाबू नायडू इस बैठक में शामिल होने के लिए निकल चुके हैं। nitish kumar भी इस बैठक में शामिल होने वाले हैं। चूंकि bjp ने बहुमत का आंकड़ा पार नहीं किया है और ऐसे में उसे सहयोगी दलों की जरूरत है सरकार बनाने के लिए और तमाम जो सहयोगी दल हैं वो भी इस बैठक में शामिल होंगे और थोड़ी ही देर में इस बैठक के बाद ऐलान हो सकता है नरेंद्र मोदी को एक बार फिर से प्रधानमंत्री बनाने का। तो महत्वपूर्ण ये बैठक है। NDA की मीटिंग में सरकार बनाने का ऐलान हो सकता है। उसके बाद सात जून को फ्लोर टेस्ट होगा, जहां पर अपना बहुमत साबित करना होगा और इसके बाद आठ जून को माना जा रहा है कि लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री की शपथ ले सकते हैं नरेंद्र मोदी। तो बैठक के लिए तमाम नेता निकलने शुरू हो चुके हैं। अमित शाह पहुंच चुके हैं पीएम आवास पर, जहां पर यह बड़ी बैठक होने वाली है और थोड़ी ही देर में बैठक की शुरुआत होगी, जैसे ही तमाम नेता यहां पर मौजूद होंगे।